तो कैसे हैं आप प्यारे बच्चों? आप सबके कहने पर टॉप थर्टी की सेकंड सीरीज में आप सबको ही लाया हूँ। सुनो और याद कर लो। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, what does courage mean? Very important question है। What does courage mean to Mandela? Mandela जो ठिनगा सा आदमी था उसके लिए करेज का क्या मतलब है? तो अकॉर्डिंग टू मंडेला करेज, आपको ये सब अगर समझ में ना आ रहा तो इसी पर courage mean, courage mean, mean के लिए एस लगा देना है क्योंकि ये simple present. Courage means victory, V I C T O R Y, victory. Courage का मतलब है विजय प्राप्त करना, किस पर? फियर पर, फियर यानी डर पर, ठीक है। Courage does not mean absence of fear, ये जरूर लिखना पड़ेगा। करेज का मतलब ये नहीं है कि डर का ना होना, तो courage does not mean absence of fear, what victory over it, over it यानी उसी डर के ऊपर विजय प्राप्त करना। अब वो इसी बात को उदाहरण से समझा रहे हैं क्योंकि उनको लगा कई लोगों को समझ में नहीं आई होगी। तो कह रहे हैं the brave man is not he who does not feel afraid. एक, अम, साहसी आदमी वह नहीं है जो डज नॉट फील, फील नहीं करता अफ्रेड यानी डर को। What he who conquers it, but वो है जो इसको जीतता है। कॉन्क्योर यानी जीतना। अब कॉन्क्योर आपको याद नहीं होता तो आप विन याद कर लो, डब्ल्यू आई एन विन। तो the brave man is not he who does not feel afraid, what he who conquers over the fear. Simple सी बात, साहसी आदमी वह नहीं है, the brave man is not who does not afraid. ठीक है, अगला question, why did Annie think she could confide more in her diary than people. लोगों की अपेक्षा उसका ज़्यादा लगाव या संबंध डायरी से था, ये अन्नी सोचती है। तो आपको क्यों, क्यों सोचती है ऐसा वो बेचारी लड़की? वो सोचती है ऐसा इसलिए because she could confide more in her diary than in a people, because यहाँ से आंसर शुरू हो रहा है। यहाँ तक तो रामायण वही लिखो जो आपको ये कुछ भी याद नहीं करना। तो because she had no friend, बेचारी का कोई फ्रेंड नहीं, शी हैड नो फ्रेंड। तो आपको पास्ट में ही लिखना है, हैड मतलब हैव की सेकेंड फॉर्म, तो उसकी कोई दोस्त नहीं है, दोस्त नहीं था। हैड मतलब पास, पास्ट का फॉर्म। तो she had no friend, no true friend, तो उसका कोई ट्रू फ्रेंड नहीं था। दूसरी condition, she had many friends, उसके बहुत सारे दोस्त थे, but she was not close to any of them. बहुत सारे फ्रेंड में बट क्लोज किसी के नहीं थी वो। तो she had no true friend and she was not close of any of them. अगला है, why Rajveer excited to see the garden.
जो राजवीर नाम का बंदा था ये एक्साइटेड क्यों था कि मुझे देखना है, मुझे देखना है, क्या देखना है, टी गार्डन देखना है। क्यों एक्साइटेड था भाई? तो जैसे आप कहीं कहीं नई जगह जाते तो एक्साइटेड होते हैं ना, वैसे ये बंदा राजवीर एक्साइटेड, तो Rajveer was excited to see the tea garden. वो टी गार्डन देखने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था because he had never seen tea garden. जो चीज़ हमने नहीं देखी उसको हमें देखना है ना, तो बड़ा सिंपल सा टी गार्डन देखने के लिए इसलिए एक्साइटेड था because he had never seen, उसने कभी देखा नहीं था। क्या नहीं देखा था? गार्डन नहीं देखा था। And such lush green landscapes, और वो हरी हरी घास आदि उसने ज़मीन को नहीं देखा था, इसलिए वो एक्साइटेड था। और also he wanted to know more about tea plantation, और वह जानना चाहता था, he wanted to know more यानी ज़्यादा अबाउट टी प्लांटेशन, जो टी की प्लांटेशन है, चाय पत्ती के प्लांटेशन, उसके बारे में वो जानना चाहता था, क्योंकि उसे चाय की दुकान तो नहीं खोलनी थी भाई, मजाक था। अगला प्रश्न है, वाई डिड ये बंदा, why didn't Valli want to make friends with elderly women. तो एल्डरली वुमेन के साथ बल्ली दोस्ती क्यों नहीं करना चाहती थी? ये सिंपल सी बात है। अब बुजुर्गों से, बुढ़ों से, बुढ़ियों से दोस्ती कौन करना चाहेगा, तो ये भी नहीं करनी चाहती थी। तो देखते हैं, Valli did not want to make friends with elderly women because, यहाँ तक तो क्वेश्चन में लिखा because she found, उसने पाया, क्या पाया? द वुमेन रिपल्सिव, उसने पाया कि जो वुमेन थी वो रिपल्सिव थी, ये, ये, अजीब सी थी, रिपल्सिव थी, है ना। और दूसरा उसने क्या देखा? The woman had big ear holes, उसके जो कान के छिद्दा थे वो बड़े थे। तो द वुमेन हैड, हैड यानी पास में होना या होना, जैसे I had, I had black hair, मेरे काले बाल हैं, तो ऐसे ही the woman had big ear holes, उसके बड़े कानों के छेद थे, इसलिए वो विद अर्ली इयरिंग्स, अगली अर्ली उसके गंदे इयरिंग्स थे, इयरिंग्स यानी कान में लगाने वाले रिंग्स, वो बहुत गंदे थे। इन देम, इस दो चीज़ें थी, एक तो वो रिपल्सिव थी, बड़े उसके ईयर होल थे और गंदे ईयर रिंग्स थे। She was chewing the betel which was about to spill over her lips, और जो वो चबा रही थी, च्यूइंग द बैटल जो चबा रही थी, which was about to spill over his lips, और वो उसके आँठों के ऊपर लगा हुआ था। ऐसी ऐसी औरत से कौन दोस्ती करना चाहेगा भाई, इसलिए ये हो गया। अगला, how was Midge to be transported to England. अभी जो मिज है, how was Midge to be transported to England, England को कैसे ट्रांसपोर्टेड हुआ? तो Midge was to be transported to England by air. कैसे गया वो? हवा से गया। The airline insisted that Midge should be packed into a box not more than 18 inches square. उसे एक डिब्बा में बंद होना पड़ेगा और वो 18 इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो वो अब उसी में जाएगा ना।
तो मिज वाज ट्रांसपोर्टेड, तो आपको मिज को was transported by air, the airline instead या इंस्ट्रक्टेड, तो एयरलाइन ने ये हवाई जहाज वाली एयर होस्टेज ने ये इंस्ट्रक्ट किया था कि Miz should be packed into a box, ठीक है, एक डिब्बे में बंद होना चाहिए, और that should not be more than eighty inch, और से अठारह इंच से बड़ा नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए मिज वाज ट्रांसपोर्टेड, मिज को ट्रांसपोर्ट किया गया to England in the box, उसे डब्बा में बंद करके भेजा गया। Which was kept on the floor at his feet, जो कि रखा गया था उसके पैरों के पास फ्लोर पर, ठीक है। अगला प्रश्न है, वाई, अगला प्रश्न है what did the Buddha want Kisa Gautami to understand. बहुत महत्वपूर्ण है, बुद्धा जो है वो क्या, क्या चाहते थे कि गौतमी समझे, बुद्धा गौतमी को क्या समझाना चाहते थे? तो Buddha wanted Kisa Gautami to understand, ये तो क्वेश्चन में ही लिखा है, बस यहाँ डिड लिखा है तो आपको सेकंड फॉर्म बना दीजिए, क्योंकि पास्ट का आंसर पास्ट में ही रहेगा। तो Buddha wanted Kisa Gautami to understand that, ये क्वेश्चन क्या, दैट इज कॉमन, मरना सामान्य बात है, कोई कभी भी मर सकता है, कोई वीडियो देखते देखते नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो death is common to all, सभी के लिए मृत्यु समान है। He wanted her to see the truth, वह चाहता था her to see the truth, वह उसे सच्चाई दिखाना चाहते थे, ट्रुथ ऑफ लाइफ, किसकी जीवन की सच्चाई दिखाना चाहते थे, एंड डेथ, और मृत्यु की भी सच्चाई दिखाना चाहते थे। He wanted her to see, he wanted her to see, वह चाहते थे कि वो देखे the truth of life and death, ठीक है, and accept the destiny of human being, और स्वीकार करे। तो तीन चीजें वो चाहते थे कि डेथ इज कॉमन, ये बात वो समझे, और वो ये समझे the truth of life, see the truth of life and death, ये समझे, और एक्सेप्ट करे the destiny of, destiny of human being, जो मनुष्यों की किस्मत है, जर्नी है, यात्रा, उसको वो समझे। तीन बातें थीं, death is common, life is, uh, life and truth, the truth of life and death, and accept the destiny of human being. अगला जो है, why was the young seagull afraid to fly, ये जो यंग सीगल था ये फ्लाई करने से डरा हुआ क्यों हुआ था? डरा हुआ कहो भाई, ये क्वेश्चन का आंसर आगे बताऊंगा क्योंकि वीडियो बड़ा हो गया ना। नमस्ते।